हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सभी। आज भाई अपन कैलकुलस का चैप्टर नंबर सेकंड स्टार्ट करने वाले हैं जिसका नाम है Successive Differentiation. अब Successive Differentiation स्टार्ट करने से पहले भाई आप लोगों को जो डिफरेंशिएशन की बेसिक नॉलेज है ना वो होनी चाहिए, ठीक है। जिसको भाई डिफरेंशिएशन आता है उसके लिए Successive Differentiation बिल्कुल आसान है। ये कुछ इस तरह से है, कोई ड्राइविंग कर रहा है, ठीक है, ड्राइविंग सीख रहा है, वो भाई जो उसकी कार है उसको मार्केट में लेके जाना चाहता है, तो उसके लिए भाई पहले उसको ड्राइविंग में परफेक्ट होना पड़ेगा। तो उसी तरह से समझ लो, Successive Differentiation करने से पहले आप लोगों को डिफरेंशिएशन के अंदर क्या होना पड़ेगा, परफेक्ट होना पड़ेगा, ठीक है। ये चीजें अच्छे से कर लेना, Successive Differentiation की गारंटी मैं लेता हूं, इसके अंदर आपको थोड़ी सी भी दिक्कत नहीं आएगी। तो सबसे पहले भाई डिफरेंशिएशन की बात करी जाए तो इसके सिंबल के अंदर अपने पास होता है जो इसका symbol d y by d x, ठीक है। इसको बोला जाता है rate of change of rate of change of y with respect to x, ठीक है। रेट ऑफ चेंज, तो अपने पास जो ये होती है ना d y by d x, इसको बोला जाता है rate of change y with respect to x, ठीक है। इसकी प्रोनाउंसिएशन कुछ इस तरह से होती है। इसको जनरली आप टेंजेंट भी बोलते हैं, वो चीज चीजें आपको याद नहीं करनी। जस्ट क्या करना है, dy by D x को आप क्या बोलते हैं, rate of change of y with respect to x, ठीक है। अब जनरली इसके अंदर भाई दो चीजें आप लोगों को करनी होगी। जो dy by D x होगा इसके अंदर आप लोगों को दो चीजें पहचाननी है। पहली कांस्टेंट क्या है, दूसरी वेरिएबल क्या है। यहां पर आप लोगों को दो चीजें करनी होगी भाई, पहली कांस्टेंट क्या है, दूसरी वेरिएबल क्या है, ठीक है। अब इनको पहचानोगे कैसे, तो वेरिएबल के लिए मैं बता देता हूं। जब आप लोगों के पास d y by d x लिखा हो तो इसके अंदर क्या करना, d y by d x के अंदर नीचे वाले d के पास चले जाना। कहाँ चले जाना, जो ये मेरे नीचे वाला d है इसके पास चले जाना, और ये देखना d के साथ में क्या लिखा हुआ है, d के साथ में क्या लिख रखा है, x। तो इसके अंदर जो ये x है मेरे पास, ये क्या हो जाएगा भाई, ये वेरिएबल हो जाएगा। और कांस्टेंट क्या होगा, x को छोड़ के, x को छोड़ के जो भी टर्म होगी ना वो क्या होगी भाई, कांस्टेंट होगी।
x को छोड़ के जो भी टर्म होगी मेरे पास वो क्या होगी, कांस्टेंट होगी। ये सिंपल सी बात है। क्या करना है आप लोगों को, dy by D x के अंदर कहाँ चले जाना है, नीचे वाले d के पास चले जाना है और इससे पूछना है इसके साथ में क्या लिखा हुआ है। जो इसके साथ में लिखा होता है, मान के चलो x है तो मेरा x variable होगा और x को छोड़ के जितनी भी टर्म होगी वो क्या होगी, कांस्टेंट होगी। ठीक है, अब इसका एग्जाम्पल देखो, अगर मैं लिख देता हूं dy by D Z, ठीक है, dy by D Z, और आप लोगों से कहूं कांस्टेंट बताओ और वेरिएबल बताओ, क्या बताओ, वेरिएबल। तो आप लोग क्या कहोगे, नीचे वाले d के पास गए, इसके साथ में क्या लिखा है, z, तो इसके अंदर z क्या हो गया, वेरिएबल, और z को छोड़ के जो भी टर्म है वो क्या कहलाएगी, कांस्टेंट कहलाएगी। ठीक है, सिमिलरली अगर मैं dy by D B लिख देता हूँ, ठीक है, dy by D T लिख देते हैं, dy by D T, तो इसके अंदर जनरली क्या होगा भाई, मेरे पास नीचे वाले d के पास जाना है, वहां पर देखना है d के साथ में क्या लिखा हुआ है, t, तो मेरे पास t क्या हो जाएगा, वेरिएबल हो जाएगा, और कांस्टेंट t को छोड़ के जितने भी टर्म होगी वो क्या होगी, कांस्टेंट। तो सबसे पहली बात तो यही होती है भाई, आप लोगों को कांस्टेंट और वेरिएबल पहचानने आने चाहिए। ठीक है, अब आगे चलते हैं। तो देखो अब इसके अंदर कैसे लिखा होगा क्वेश्चन, देखो एग्जाम्पल दे रखा है आप लोगों को, dy by D x, इसके अंदर बोल रखा है two x plus three t, ये बोलो y दे दिया आप लोगों को, ठीक है, क्या दे दिया, y दे दिया, three t plus four x square, ठीक है, आगे लिख दिया फोर जेड। अब आप लोगों को बोल दिया कि इसका फाइंड करो, क्या फाइंड आउट करना है, dy by D x find out करना है। ठीक है, तो सबसे पहला काम भाई आप लोगों को पता होना चाहिए इसके अंदर कांस्टेंट क्या है, वेरिएबल क्या है। अब चेक कैसे करना है, dy by D x find out करना है। ठीक है, तो क्या करो, नीचे वाले d के पास जाओ, d के पास जाने के बाद ये देखो इसके साथ में क्या लिखा, x, तो x अपने पास क्या होगा, वेरिएबल होगा, x अपने पास क्या होगा, वेरिएबल, और x को छोड़ के जितने भी टर्म है, x को छोड़ के क्या, यहाँ पर x है, ये वेरिएबल है, ये क्या है, t, तो t किसका काम करेगा, कांस्टेंट का काम करेगा। ठीक है, उसके बाद आगे चलो, x है वेरिएबल है, z, z भी किसका काम करेगा, कांस्टेंट का काम करेगा। ठीक है, ये मेरे पास पहला क्वेश्चन था। अब आप लोगों को बोल दिया भाई सेकंड क्वेश्चन है dy by D t find out करो, dy by D t find out करो। तो आप लोगों को सबसे पहले कांस्टेंट और वेरिएबल फाइंड आउट करनी है। तो जनरली नीचे वाले d के पास गए, साथ में क्या लिखा है, t, तो t मेरे पास क्या होगा, वेरिएबल, t मेरे पास क्या होगा, वेरिएबल, और t को छोड़ के जितने भी टर्म है, जैसे यहाँ पर ये x है, ये क्या हो जाएगा, कांस्टेंट, उसके बाद t वेरिएबल, x क्या हो जाएगा, कांस्टेंट, उसके बाद क्या है, z, z मेरे पास क्या हो जाएगा, कांस्टेंट। ठीक है, पहला काम यही करना है भाई आप लोगों को, वेरिएबल और कांस्टेंट को पहचानना है। ठीक है, अब इससे रिलेटेड एक और देख लो, अगर आप लोगों को बोल दिया जाए D y by d z, ठीक है, फाइंड आउट करो। तो सबसे पहले आप लोगों को वेरिएबल और कांस्टेंट देखने हैं। तो नीचे वाली टर्म के पास गए, साथ में नीचे वाले डी के साथ गए, साथ में क्या लिखा है, जेड। तो यहां पर मेरे पास क्या हो गया, जेड तो हो गया वेरिएबल, और जेड को छोड़ के जितनी भी टर्म है, जेड को छोड़ के जितनी भी टर्म क्या, यहां पर देखो एक्स कांस्टेंट होगा, टी कांस्टेंट होगा, एक्स कांस्टेंट, जेड क्या है, वेरिएबल, और एक्स और टी किसका काम करेंगे, कांस्टेंट का। तो ये देखो एक ही क्वेश्चन के अंदर वैल्यूज क्या हो रही है, चेंज हो रही है। तो सबसे पहले भाई आप लोगों को क्या करना है, जो नीचे वाले डी के साथ लिखा होता है ना, वो अपने पास किसका काम करता है, वेरिएबल का काम करता है, ठीक है। और इसको छोड़ के, यानी कि यहाँ पर एक्स है, एक्स को छोड़ के जितनी भी टर्म होगी वो किसका काम करेगी, कांस्टेंट का। सिमिलरली डी के पास गई, साथ में क्या लिखा है, टी, टी को छोड़ के जितनी भी टर्म होगी क्या होगी, कांस्टेंट। टी मेरा क्या काम करेगा, वेरिएबल का। यहां पर गए डी के पास, नीचे वाले डी के पास, साथ में क्या लिखा है, जेड। जेड किसका काम करेगा, वेरिएबल का, और जेड को छोड़ के जितनी भी टर्म होगी वो क्या होगी, कांस्टेंट होगी, ठीक है। ये बेसिक फंडा है कांस्टेंट और वेरिएबल का। अब ये मैं क्यों बता रहा हूँ भाई आप लोगों को, मैं बिल्कुल स्टार्टिंग से बिल्कुल बेसिक से बता रहा हूँ। जिसको डिफ्रेंशिएशन की ए बी सी भी नहीं आती ना, अगर वो भी ये वीडियो देखता उसको आसानी से डिफ्रेंशिएशन समझ में आ जाएगा। अब आते हैं भाई अपने पास कुछ रूल्स, ठीक है, क्या आते हैं, रूल्स। तो पहली बात भाई, अगर अपने को rule number first, rule number first, ये भाई मैंने अपने मतलब बुक से अपने अकॉर्डिंग बना रखे हैं, ठीक है, इनको ध्यान से समझ लेना। रूल नंबर फर्स्ट बोलता है अगर अपने को dy by D x यानी कि किसी भी कांस्टेंट फंक्शन का डिफरेंशिएशन करना है, किसी भी कांस्टेंट फंक्शन का डिफरेंशिएशन करना है, तो उसका डिफरेंशिएशन क्या आएगा, जीरो आएगा, ठीक है। अब इसका एग्जाम्पल सुन लो। एग्जाम्पल जनरली क्या है, मेरे को भाई y दे दिया, क्वेश्चन लिख लेते हैं, y दे दिया मेरे पास z का स्क्वायर, ठीक है, z का क्या दे दिया, स्क्वायर दे दिया, और बोल दिया भाई फाइंड आउट करो, क्या फाइंड करना है, dy by d x, dy by d x. तो सबसे पहले भाई आप लोगों को क्या करना है, dy by D x लिखना है। फिर क्या करना है, नीचे वाले d के पास जाना है, नीचे वाले d के पास गए, देखा साथ में क्या लिखा है, x, तो इसके अंदर वेरिएबल का काम कौन करेगा, x। उसके अलावा जितनी भी टर्म है वो क्या होगी, कांस्टेंट होगी। तो यहां पर देखो क्वेश्चन के अंदर गए, यहां पर क्या लिखा है, z, z square है, तो ये किसका काम करेगा, कांस्टेंट का काम करेगा, ठीक है, किसका काम करेगा, कांस्टेंट का। और अभी अभी आपने पढ़ा है कि जब आप d y by d x यानी कि d बाई डी एक्स किसी कांस्टेंट फंक्शन का, जेड स्क्वायर क्या है, कांस्टेंट, इसका डिफरेंशिएशन करते हैं तो क्या आता है, जीरो आता है, ठीक है। अब ये अपने पास एग्जाम्पल हो गया किसका, कांस्टेंट का डिफरेंशिएशन क्या आएगा, जीरो। अब कांस्टेंट कैसे पहचानना है वो मैंने आप लोगों को बता दिया। अब चलते हैं रूल नंबर सेकंड के ऊपर।
रूल नंबर सेकंड बोलता है भाई अगर मेरे पास d by d x constant और वेरिएबल की क्या हो, मल्टीप्लाई हो, कांस्टेंट और वेरिएबल की क्या हो, मल्टीप्लाई, तो उस केस में क्या करना है। तो देखो क्या हो, कांस्टेंट भी दे रखा हो और वेरिएबल भी दे रखा हो, तो दोनों की क्या दे रखी हो, मल्टीप्लाई, तो उस केस में क्या करना है। तो उस केस में देखो भाई आप लोगों को कांस्टेंट को बाहर लिख लेना है, क्या कर लेना है, कांस्टेंट को बाहर लिख लेना है और d by d x यानी कि वेरिएबल को अंदर छोड़ देना है, वेरिएबल को क्या कर देना है, अंदर छोड़ देना है। अब वेरिएबल का डिफरेंशिएशन कर, कैसे करते हैं वो मैं थोड़ी देर बाद बताता हूं, एक बारी जस्ट आप कांस्टेंट और वेरिएबल के साथ खेलना सीख जाओ, ठीक है, कैसे खेलते हैं, कैसे हैंडल करते हैं, अगर वो चीज़ें सीख गए तो आप लोगों के लिए डिफरेंशिएशन कुछ भी नहीं है। तो देखो भाई कांस्टेंट को क्या करना है, अगर कांस्टेंट और वेरिएबल की मल्टीप्लिकेशन आ जाए तो उस केस में क्या करना है, कांस्टेंट को बाहर लिख लेना है, वेरिएबल का क्या कर देना है, डिफरेंशिएशन कर देना है। तो एग्जाम्पल देखो भाई इसका, आप लोगों को बोल दिया, क्वेश्चन दे रखा है y is equal to, y is equal to two x square, y is equal to two x square या y is equal to two x है, ठीक है। तो अब आप लोगों को बोल दिया कि फाइंड आउट करो भाई, dy by d x find out करना है, ठीक है। तो देखो, तो पहला काम आप लोगों का क्या है भाई, इसके अंदर वेरिएबल और कांस्टेंट को क्या करना है, फाइंड आउट करना है। तो यहां पर देखो भाई, तो पहला काम ये आप लोगों को क्वेश्चन दे दिया कि आप लोगों को करना क्या है, डिफरेंशिएशन करना है। तो पहला काम आप लोगों का क्या है, वेरिएबल और कांस्टेंट में डिफरेंट का पता होना चाहिए। तो सबसे पहले भाई dy by D x लिखेंगे, क्या लिखेंगे, dy by D x. तो सबसे पहले क्या करते हैं, नीचे वाले d के पास जाते हैं और इसके साथ में क्या लिखा है, x। तो यहां पर देखो जो मेरे पास x है वो किसका काम करेगा, वेरिएबल का, और x को छोड़ के जितनी भी टर्म है वो किसका काम करेगी, कांस्टेंट का। तो यहां पर देखो ये मेरे पास x क्या हो गया, x मेरे पास हो गया भाई वेरिएबल, और जो 2 है मेरे पास क्या हो गया, कांस्टेंट हो गया। तो यही तो आप पढ़ते हैं। देखो dy by D x, नीचे वाले d के पास जाना है, इसके यहां पर क्या लिखा हुआ है, x। तो x किसका काम करेगा, वेरिएबल का, और x को छोड़ के जितनी भी टर्म है वो किसका काम करेगी, कांस्टेंट का। तो x मेरे पास क्या हो गया भाई, वेरिएबल, ठीक है। ये 2 क्या हो गया, कांस्टेंट, और अभी अभी किया है कांस्टेंट और वेरिएबल की मल्टीप्लिकेशन हो तो उस केस में आप क्या करते हैं, dy by D x निकालने के लिए D y by d x निकालने के लिए क्या करते हैं, कांस्टेंट को बाहर लिख लेते हैं। कांस्टेंट क्या है, टू, और x का जो अंदर वाली टर्म है वेरिएबल उसका क्या कर देते हैं, डिफरेंशिएशन कर देते हैं। ठीक है, ये अपने पास क्या है, रूल नंबर सेकंड। ठीक है, इसका स्क्रीनशॉट लेना है तो स्क्रीनशॉट ले लो। पहला रूल आपने ने किया भाई, अगर अपने पास कांस्टेंट फंक्शन का डिफरेंशिएशन करना है तो क्या आएगा, जीरो। अगर अपने को कांस्टेंट और वेरिएबल की मल्टीप्लिकेशन आ जाए तो उस केस में आप क्या करेंगे, कांस्टेंट को बाहर लिख देंगे। क्या करेंगे, कांस्टेंट को बाहर लिख देंगे और वेरिएबल का क्या कर देंगे, डिफरेंशिएशन कर देंगे। तो देखो सबसे पहले चेक कैसे करते हैं बता दिया, नीचे वाले डी के पास जाओ, साथ में क्या लिखा है एक्स, तो एक्स किसका काम करेगा, वेरिएबल का, तो एक्स क्या हो गया, वेरिएबल। और एक्स को छोड़ के जितनी भी टर्म है जैसे टू है, किसका काम करेगी, कांस्टेंट का। कांस्टेंट और वेरिएबल की क्या है, मल्टीप्लिकेशन। तो इस केस में क्या करेंगे, देखो कांस्टेंट को बाहर लिख देंगे और जो वेरिएबल है उसका क्या कर देंगे, डिफरेंशिएशन कर देंगे। ठीक है, ये बेसिक से रूल है जिनका आप लोगों को क्या होना चाहिए, पता होना चाहिए। उसके बाद अब आते हैं कि डिफरेंशिएशन किया कैसे जाता है। भाई इसकी पीडीएफ नहीं है मेरे पास, इसको साथ के साथ नोट कर लेना। ठीक है, अब बात आती है कि डिफरेंशिएशन करते कैसे हैं। तो भाई डिफरेंशिएशन के लिए पहला रूल तो आप लोगों का यही है, रूल नंबर फर्स्ट, कि मेरे पास जो कांस्टेंट फंक्शन होता है, क्या होता है, कांस्टेंट फंक्शन, उसका डिफरेंशिएशन क्या आता है भाई, मेरे पास जीरो आता है। ठीक है, अब डिफरेंशिएशन किया कैसे जाता है, तो देखो d बाई डी एक्स, मेरे को क्या करना है भाई, ये मेरे पास x वेरिएबल है और x की पावर मान के चलो टू है। ठीक है, इसका क्या करना है, डिफरेंशिएशन करना है। तो डिफरेंशिएशन बोलता क्या है, ध्यान से सुनना, ये इसका आंसर होगा जो मैं बोल रहा हूं। जो वेरिएबल की पावर होती है, वेरिएबल कैसे चेक करना है, सबसे पहले नीचे वाले डी के पास जाओ, इसके साथ में क्या लिखा है, x, तो x किसका काम करेगा, वेरिएबल का। ठीक है, तो x किसका काम करेगा, वेरिएबल का। जो वेरिएबल की पावर होती है उसको कहां लेके आते हैं, आगे। वेरिएबल की पावर कहां लेके आते हैं, आगे। वेरिएबल को एज इट इज लिखते हैं और वेरिएबल की जो पावर है उसमें से क्या कर देते हैं, एक माइनस कर देते हैं। ठीक है, और उसके बाद इसका एक बारी क्या कर देते हैं, डिफरेंशिएशन। ध्यान से सुनना भाई, ये जो मैं बता रहा हूं ना, ये वाली चीज, ये आप लोगों को बुक में नहीं मिलेगी। ठीक है, वो डायरेक्ट लिखेगा, तो थोड़ा ध्यान से सुन लेना। एक बारी फिर से लिखता हूं मैं, जनरली करने क्या वाला हूं, वेरिएबल का डिफरेंशिएशन कैसे करते हैं, जो वेरिएबल की पावर होती है ना उसको आगे लिख दो, वेरिएबल को एज it is, और वेरिएबल की पावर में से एक माइनस कर दिया टू माइनस वन, और साथ में जो वेरिएबल है उसका एक बारी क्या कर दिया, d x by d t, ठीक है, d x by d t. तो ये देखो डी एक्स से डी एक्स क्या हो गया, कैंसिल आउट, यहाँ पर क्या बच गया टू एक्स की पावर वन। ये मेरे पास क्या हो गया भाई, इसका डिफरेंशिएशन हो गया किसका, d x by x square का। एक एग्जाम्पल और देखो, डी बाई डी एक्स निकालना है मेरे को किसका, एक्स की पावर सिक्स का, एक्स की पावर सिक्स का। तो जनरली करते क्या है, पावर आगे वेरिएबल एज it is, एक माइनस करेंगे तो क्या आ गया पांच, d x by d x. ये जनरली क्या हो जाता है भाई, कट के वन आ जाता है, इसीलिए भाई इसको आप शो नहीं करते, बुक्स के अंदर आप लोगों को ये चीज़ नहीं दी होगी, ठीक है। ये बेसिक रूल होता है, आगे जाके काम आएगा, ठीक है, वन हो जाएगा इसकी जगह पे। सिमिलरली एक और बताओ भाई, d x by d by d x, और आपको करना है डी की पावर एट का, तो इसका क्या होगा भाई, पावर आगे x as it is, one minus किया सेवन, और d x by d x का क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा, ठीक है। तो ये कुछ बेसिक रूल होते हैं किसके, डिफरेंशिएशन के। अब एग्जाम्पल के तौर पे एक सेकेंड, अब भाई नेक्स्ट देखो एक बारी, अब इससे इसी से रिलेटेड बता रहा हूं आप लोगों को, डी बाई डी टी दे दिया, ठीक है, और यहां पर दे दिया आप लोगों को टी की पावर फाइव। तो इस केस में भी क्या करना है आप लोगों को, नीचे वाले डी के पास जाना है, क्या करना है, नीचे वाले डी के पास जाना है, और देखो डी के साथ में क्या लिखा है, टी। टी किसका काम करेगा, वेरिएबल का। टी को छोड़ के जितनी भी टर्म होगी वो किसका काम करेगी, कांस्टेंट का। तो यहां पर देखो टी की पावर क्या दे रखी है, फाइव। तो क्या करते हैं, वेरिएबल की जो पावर होती है उसको आगे ले आते हैं, five, t as it is, और पावर में से एक माइनस, फाइव माइनस वन किया तो four, d t by d t, इसको क्या लिख देते हैं भाई, वन। तो ये मेरे पास आंसर क्या आ गया, five t four, five t की पावर फोर, ठीक है। तो इस तरह से आप लोगों को क्या करना है, डिफरेंशिएशन करना है। अब डिफरेंशिएशन के भाई कुछ फॉर्मूले आते हैं, ठीक है, जो आप लोगों को क्या करने होंगे, याद करने होंगे, ठीक है। ये फॉर्मूले याद कर लेना, Successive Differentiation की गारंटी मैं लेता हूं भाई, एक भी स्टूडेंट को दिक्कत नहीं आने वाली। मैं जनरली क्या करता हूं भाई, बिल्कुल बेसिक से चलता हूं। मैं ये मान के चलता हूं भाई जो मेरी वीडियो देख रहा है ना वो पहली बार मेरे से पढ़ रहा है, तो उससे मैं क्या करता हूं, उसको क्या सोचता हूं कि उसको सारी चीजें समझ में आनी चाहिए। जो भी मैं ब्लैक बोर्ड के ऊपर या व्हाइट बोर्ड के ऊपर लिखता हूं ना, उस बंदे को समझ में आना चाहिए। मैं बिल्कुल बेसिक से उठा के चलता हूँ सारी चीजें। ये नहीं है कि आती Successive Differentiation स्टार्ट कर दिया, चार को समझ में आ रहा है और बाकी दो ऐसे ही देख रहे हैं, ठीक है, मैं ऐसा नहीं करता। तो इसीलिए मैंने बिल्कुल डिफरेंशिएशन बेसिक से स्टार्ट किया है। अगर आप लोगों को डिफरेंशिएशन अच्छे से आता है ना, तो Successive Differentiation की मैं गारंटी लेता हूं। अगर आपको समझ में नहीं आया ना तो भाई आप कमेंट करके बता देना या मेरे पास मैसेज कर देना, ठीक है।
तो जनरली ये कुछ फॉर्मूलेज हैं जो आप लोगों को याद करने हैं। तो सबसे पहले तो यही फॉर्मूला है भाई, d by d x, x की पावर एन, तो वेरिएबल क्या है, एक्स, एक्स की पावर एन है, ठीक है। कोई भी पावर दे रखी है 1 2 3 4 5, मैंने जस्ट अभी आप लोगों को बताया है। तो आप लोगों को क्या करना है, पावर को आगे लेके आना है, पावर को आगे लेके आई, ठीक है। वेरिएबल की जो पावर है उसको कहाँ लेके आई, आगे, एक्स पावर में से एक माइनस कर दिया, ठीक है। ये बेसिक रूल है। और इसके साथ में भाई क्या आता है, d x by d x भी आता है। तो ये जनरली क्या हो जाता है, कट के 1 हो जाता है, इसलिए यहाँ पर आप, आप इसको नहीं लिखते, ठीक है भाई, कोई दिक्कत। उसके बाद आता है अगर मेरे पास d by d x sine x, यानी कि मेरे को डिफ्रेंशिएशन करना है किसका, साइन एक्स का, तो वो क्या आएगा भाई मेरे पास, कोस एक्स। इसके अंदर वेरिएबल कैसे देखा जाता है, ये चीज ध्यान से सुन लेना। अगर मेरे, मेरे पास ट्रिग्नोमेट्री फंक्शन दे रखे हो तो उस केस में वेरिएबल और कांस्टेंट कैसे फाइंड आउट करेंगे। तो देखो भाई जनरली आप सबसे पहले तो वही काम है, बेसिक सा रूल, डी के नीचे, नीचे वाले डी के पास जाओ, इसके साथ में क्या लिखा है, एक्स, तो एक्स किसका काम करेगा, वेरिएबल का। ट्रिग्नोमेट्री फंक्शन में देखो अगर अपने पास लिख रखा है साइन एक्स, तो इसके अंदर ये वाला एक्स क्या है, वेरिएबल, तो साइन एक्स भी क्या हो गया, वेरिएबल। अगर यहां पर लिख दे साइन टी, क्या लिख दे, साइन टी, तो ये क्या है, वेरिएबल एक्स, एक्स को छोड़ के सारी टर्म क्या होगी, कांस्टेंट। यहां पर क्या लिखा है, टी, तो ये किसका काम करेगा, कांस्टेंट का, ठीक है। अगर यहां पर लिख दे d by D x और साथ में क्या दे दिया, साइन टी, तो वेरिएबल क्या है, एक्स, टी किसका काम करेगा, कांस्टेंट का, तो इसका जो कांस्टेंट का डिफरेंशिएशन है क्या आ जाएगा, जीरो। इस बात का स्पेशली ध्यान रखना, ठीक है। उसके बाद देखो d by d x cos x दे रखा है तो क्या आएगा, माइनस का साइन एक्स। यार ये फॉर्मूले है, याद करने पड़ेंगे। साइन का डिफरेंशिएशन कोस, कोस का डिफरेंशिएशन माइनस साइन एक्स। उसके बाद जब आप टेन एक्स का डिफरेंशिएशन करते हैं तो मेरे पास क्या आएगा, सिकेंट स्क्वायर एक्स। जब मैं कोसिकेंट का करता हूं तो माइनस का कोसिकेंट एक्स कोट एक्स। उसके बाद जब आप सिकेंट का डिफरेंशिएशन करेंगे तो इसका आएगा सिकेंट एक्स टेन एक्स। उसके बाद जब मैं कोट का डिफरेंशिएशन करता हूं तो माइनस का कोसिकेंट स्क्वायर एक्स। तो एक चीज मैं आप लोगों को याद करवा सकता हूं, क्या, जब भी मैं किसी सी वाले फंक्शन का, मेरे पास जनरली छह तरह के ट्रिग्नोमेट्री फंक्शन होते हैं, जब भी मैं किसी ट्रिग्नोमेट्री फंक्शन का डिफरेंशिएशन करूंगा और उसकी जो पहली टर्म है अगर सी है, पहली टर्म क्या है, सी है, तो ये देखो आंसर में हमेशा क्या आएगा भाई, माइनस का साइन आएगा। आंसर में क्या आएगा हमेशा माइन, तीन सी के फॉर्मूले और आंसर में तीनों में क्या आएगा, माइनस का साइन। तो माइनस की जो आप लोगों की कंफ्यूजन है वो क्या होगी, दूर होगी। साइन का डिफरेंशिएशन कोस, कोस का माइनस साइन एक्स, टेन का सिकेंट स्क्वायर एक्स, उसके बाद कोसिकेंट का क्या होता है, माइनस का कोसिकेंट एक्स कोट एक्स, उसके बाद सिकेंट का सिकेंट एक्स टेन एक्स, और उसके बाद लास्ट में कोट एक्स का क्या होता है, माइनस का कोसिकेंट स्क्वायर एक्स। तो ये भाई ट्रिग्नोमेट्री फंक्शंस के होते हैं। उसके बाद अपने पास इनवर्स ट्रिग्नोमेट्री फंक्शन के डिफरेंशिएशन आते हैं।
जो मैं आप लोगों को ये फॉर्मूलाज बता रहा हूँ ना, ये Successive Differentiation में भरे पड़े हैं, ठीक है। ये वाले जो फंक्शन है ना, ये Successive Differentiation में भरे पड़े हैं, तो आप लोगों का सबसे पहले डिफरेंशिएशन में हाथ साफ होना चाहिए, ठीक है। आप लोगों को सारी चीज़ों का पता होना चाहिए कि डिफरेंशिएशन को हैंडल कैसे किया जाता है। अगर आप डिफरेंशिएशन को हैंडल कर रहे हो ना, तो मैं भाई गारंटी लेता हूँ Successive Differentiation में कोई दिक्कत नहीं आएगी। उसके बाद जब मैं क्या करता हूँ, d by d x sine inverse x का करता हूँ, तो ये फॉर्मूला होता है one upon under root one plus x, sorry under root one minus x square. उसके बाद differentiation of cos inverse x, ये होता है माइनस का sign, one upon under root of one minus x square. तो देखो साइन में one upon under root one minus x square, cos में क्या होगा, जस्ट माइनस का साइन आ जाएगा, ठीक है। जब मैं differentiation of tan inverse x करूंगा तो मेरे पास one upon one plus x square आएगा। सिमिलरली टेन का उल्टा क्या होता है, कोट, और कोट का करूंगा तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, माइनस का साइन आ जाएगा। सिकेंट इनवर्स एक्स का डिफरेंशिएशन करेंगे तो ये आएगा one upon x under root x square minus one, और जब मैं कोसिकेंट इनवर्स का करूंगा तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, माइनस का साइन आ जाएगा, ठीक है। ये भाई मेरे पास पांच ये हो गए, ठीक है, पांच फॉर्मूले ये हो गए, दो दो चार दो छः एक सात, सात फॉर्मूले हो गए भाई ये, ठीक है। यहाँ पर उसके बाद पांच ये हो गई, सात और पांच बारह, तीन वो है। ये क्या है, अगर मैं ई की एक्स का डिफरेंशिएशन करता हूं तो ई की एक्स आएगा, अगर मैं डिफरेंशिएशन ऑफ लॉग एक्स करता हूं तो मेरे पास क्या आएगा, वन बाई एक्स। अगर मैं डिफरेंशिएशन ऑफ ए की पावर एक्स का करता हूं, ये ध्यान से समझ लेना, अगर मेरे पास कॉन्स्टेंट की फंक्शन, जो मेरे पास कॉन्स्टेंट है और उसकी पावर क्या हो, वेरिएबल, कॉन्स्टेंट की पावर क्या हो, वेरिएबल। देखो नीचे वाले के पास गए, साथ में क्या लिखा है, एक्स, एक्स किसका काम करेगा, वेरिएबल का, और एक्स को छोड़ के जितनी भी टर्म है वो किसका काम करेगी, कांस्टेंट का। तो देखो कांस्टेंट की पावर क्या दे रखी है, वेरिएबल। तो इस केस में क्या करेंगे, देखो भाई सिंपल सा फंडा है, ये वाली टर्म एज इट इज लिख देंगे, कांस्टेंट की power variable as it is. इसके साथ में एक चीज आ जाएगी, लॉग लिख देंगे, और लॉग के साथ में जो कांस्टेंट लिख रखा है ना वो एज इट इज लिख देंगे, ठीक है। ये कांस्टेंट है, इसको यहाँ पर लिख देंगे। तो देखो ए की पावर x दे रखा है, जनरली क्या करेंगे, ये वाली टर्म एज इट इज और लॉग ऑफ ए, यानी कि जो कांस्टेंट है उसको लॉग के साथ लिख देंगे। तो ये भाई मेरे पास क्या है, सात पांच बारह और तीन पंद्रह, पंद्रह फॉर्मूले हैं जो याद करने पड़ेंगे, ठीक है। इनको रट लो भाई, और कोई चारा नहीं है। Successive Differentiation करना है ना तो ये वाले टिप्स पे याद होने जरूरी है, इसके अलावा मैं कुछ नहीं कर सकता। आप लोगों को जो बेसिक आइडिया था डिफरेंशिएशन का वो मैं दे चुका हूँ। अब कुछ रूल्स हैं, u plus v, u into v, u upon v, वो भी आप लोगों को पता होने चाहिए, ठीक है। अब मैं क्या करने वाला हूँ, जैसे ही ये लेक्चर जो लास्ट में है आप लोगों को प्रैक्टिस के लिए क्वेश्चन देने वाला हूँ, ठीक है, थोड़े बहुत क्वेश्चन मैं भी करवाने वाला हूँ। जो प्रैक्टिस के लिए क्वेश्चन दूंगा ना, जो भी पाँच सात जितने भी क्वेश्चन होंगे उसकी अच्छे से प्रैक्टिस कर लेना, एक दो बार निकाल के देख लेना, या एक काम करना, प्लस वन की जो आप लोगों के पास बुक है ना उसके जो डिफरेंशिएशन के क्वेश्चन है दस बारह क्वेश्चन कर लेना, आप लोगों का जो डिफरेंशिएशन के अंदर हाथ है ना वो बिल्कुल साफ हो जाएगा। Successive Differentiation में फिर मैं कोई दिक्कत आप लोगों को आने नहीं दूंगा। तो स्टार्टिंग करते हैं भाई।
D by D x, अगर अपने पास दे रखा हो d बाई डी एक्स और दो फंक्शन क्या दे रखे हो, एडिशन में दे रखे हो, ठीक है, ये दो फंक्शन है, ठीक है, कुछ भी हो सकते हैं, u की वैल्यू sin x हो सकती है, u की वैल्यू cos x हो सकती है, v की वैल्यू cosecant x हो सकती है और secant x, कुछ भी हो सकती है। तो जनरली मैं क्या करूंगा भाई, दोनों का अलग अलग डिफरेंशिएशन कर दूंगा, ठीक है, दोनों का क्या कर दूंगा, अलग अलग डिफरेंशिएशन कर दूंगा, ठीक है। ये रूल नंबर फर्स्ट हो गया अपने पास, d by d x, rule number first second आपके अकॉर्डिंग डाल लेना। अगर u इंटू we, अगर दो वेरिएबल फंक्शन की क्या हो, मल्टीप्लिकेशन हो, अपन ने थोड़ी देर पहले किया था, अगर मेरे पास d बाई डी एक्स है, यहाँ पर क्या लिख रखा है, कांस्टेंट, और यहाँ पर मल्टीप्लाई में क्या है, वेरिएबल, तो उस केस में आप क्या करते थे, कांस्टेंट को बाहर निकाल लेते थे और जो मेरे पास वेरिएबल था इसका क्या कर देते थे, डिफरेंशिएशन कर देते थे, वेरिएबल का क्या कर देते थे, डिफरेंशिएशन। बट इस केस में u भी क्या है, वेरिएबल, v भी क्या है, वेरिएबल, तो इसको कैसे करते हैं, first function as it is, u को एज it is लिख देते हैं, सेकंड फंक्शन का डिफरेंशिएशन, सेकंड फंक्शन का डिफरेंशिएशन। अब फर्स्ट को एज it is लिखा है, सेकंड का क्या किया, डिफरेंशिएशन, सेकंड को एज it is लिख दो, फर्स्ट का क्या कर दो, डिफरेंशिएशन। ये याद ऐसे ही होता है भाई, कैसे, u into v, first function as it is differentiation of second plus second function as it is differentiation of first. ये बेसिक रूल है जिसका आप लोगों को पता होना चाहिए। उसके बाद आता है भाई मेरे पास, अगर दो वेरिएबल फंक्शन डिवाइड में हो, दो variable function d x by u by v हो, d by d x u by v हो, तो इसको जनरली याद कैसे करते हैं वो भी देख लो। जो मेरे पास नीचे वाला फंक्शन है इसका किया जाता है स्क्वायर, ठीक है, जो नीचे वाला वेरिएबल फंक्शन इसका किया जाता है स्क्वायर, और नीचे वाले फंक्शन को एज it is, v का स्क्वायर किया but v as it is लिखना है। फिर क्या करना है, जो ऊपर वाला है उसका डिफरेंशिएशन, बीच में साइन माइनस का, अब ऊपर वाले को एज it is, नीचे वाले का डिफरेंशिएशन, ठीक है। इसको एक बार फिर से देख लो। जनरली आप क्या करते हैं, अगर u बाई we दे रखा हो, u भी वेरिएबल है, v भी क्या है वेरिएबल, दोनों डिवाइड में हो, तो उस केस में आप क्या करेंगे, नीचे वाले का कर देंगे स्क्वायर, नीचे वाले को एज it is, ऊपर वाले का differentiation minus u as it is, यानी कि ऊपर वाला as it is differentiation of, बोलो बोलो डिफरेंशिएशन ऑफ v, ठीक है। ये बेसिक रूल है, तीन रूल जिनका आप लोगों को क्या करना है, यूज करना है, और ये आप लोगों की टिप्स पे होने चाहिए। अब भाई जो ये मैंने आप लोगों को जितना भी पढ़ाया है, ये आप लोगों को जो भी फॉर्मूले बताए हैं ये आप लोगों को याद होने चाहिए। अगर ये याद होते हैं तो Successive Differentiation में कोई दिक्कत नहीं आने वाली। अब इससे रिलेटेड एक दो क्वेश्चन और करवा देते हैं आप लोगों को। तो देखो, एग्जाम्पल है, y दे दिया आप लोगों को five x square plus three x plus two, ठीक है। अब आप लोगों को क्या बोल दिया, फाइंड करो भाई dy by D x, ठीक है। अब एक चीज बताता हूं मैं आप लोगों को, ये दो फंक्शन के लिए था, अगर u प्लस we दोनों क्या हो, वेरिएबल हो, अगर ये वाली टर्म अपनी क्या हो जाए, आगे बढ़ जाए, u plus v plus w, तो इसके अंदर आप जस्ट क्या कर देते हैं, w को और क्या कर देते हैं, ऐड कर देते हैं। सिमिलरली जहां तक जाना है जा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं आएगी, एडिशन के अंदर सबका डिफरेंशिएशन अलग अलग होता है। तो अपने को क्या करना है भाई, dy by d x find out करना है। तो सबसे पहले भाई d by D x, देखो क्या फाइंड आउट करना है, dy by D x. तो पहला काम भाई आप लोगों को क्या करना है, नीचे वाले d के पास जाना है, इसके साथ में क्या लिखा है, x। तो x मेरे पास किसका काम करेगा, वेरिएबल का, और x को छोड़ के जो भी टर्म है वो किसका काम करेगी, कांस्टेंट का। तो सबसे पहले भाई देखो dy by d x find out करेंगे, dy by d x। तो जनरली ये दे क्या रखा है, dy by d x, y की वैल्यू क्या दे रखी है, five x square plus three x plus two. अब अपने पास ये रूल है भाई फर्स्ट, अगर एडिशन के अंदर जो भी फंक्शन दे रखे हैं उनको जनरली करना क्या होता है, सबका अलग अलग डिफरेंशिएशन करना होता है। dy by D x किसका, फाइव एक्स स्क्वायर का, plus dy by d x किसका, थ्री एक्स का, plus dy by d x किसका, टू का। ये पता है क्या है, जनरली मैं आप लोगों को एक एग्जांपल से समझाता हूँ। ये देखो मेरे पास यहाँ पर टू लिखा है, ठीक है, two x plus three y plus four. अगर आप लोगों को कहा जाए टू को टू के अंदर मल्टीप्लाई करो तो आप लोग क्या करोगे, two into two x plus two into three y plus two into four, ठीक है। आप कुछ इस तरह से इस तरह से ही करोगे ना, तो ये समझो ये बार इन सभी के मल्टीप्लाई में है, तो सभी के साथ अलग अलग मल्टीप्लाई करना है, ठीक है। तो अब क्या काम करना है, x d by d x, नीचे वाले d के पास गई, x मेरे पास क्या है, वेरिएबल। इसके अंदर देखो कांस्टेंट और वेरिएबल की क्या है, मल्टीप्लिकेशन, कांस्टेंट और वेरिएबल की क्या है, मल्टीप्लिकेशन। और इसके लिए मैंने आप लोगों को रूल बता रखा है, कांस्टेंट को बाहर लिखते हैं, कांस्टेंट को बाहर लिखेंगे, वेरिएबल का डिफरेंशिएशन करेंगे तो क्या आएगा, टू एक्स, पावर आगे टू और एक माइनस किया तो वन आ गई। उसके बाद इसके अंदर देखो थ्री एक्स, वेरिएबल और कांस्टेंट की मल्टीप्लिकेशन है तो कांस्टेंट को बाहर लिखते हैं, एक्स की पावर क्या है, वन, पावर आगे लेके आई और x के अंदर वन माइनस वन और समथिंग वन माइनस वन क्या हो गया, जीरो, और समथिंग की पावर जीरो, समथिंग की पावर क्या होती है, जीरो, वन होता है, ठीक है। इसको मैंने क्या लिख दिया, वन लिख दिया। प्लस नीचे गए, x क्या है, वेरिएबल, ऊपर जाके देखा ये टू क्या हो जाएगा, कांस्टेंट, x तो है ही नहीं, तो टू क्या है, कांस्टेंट, और कांस्टेंट का डिफरेंशिएशन क्या हो जाएगा, जीरो। तो मेरे पास आंसर क्या आ जाएगा, फाइव टू जा टेन, ten x plus three, तो ये मेरे पास क्या आ जाएगा, रिक्वायर्ड आंसर आ जाएगा, ठीक है। उसके बाद आप देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि है जनरली इन्हीं रूल से u into we के साथ, ठीक है। कोई सिंपल सा क्वेश्चन या अच्छा क्वेश्चन देख लेते हैं जो जनरली मल्टीप्लिकेशन से रिलेटेड हो। देखो एक सिंपल सा क्वेश्चन ही बता देते हैं आप लोगों को। एक्स स्क्वायर इंटू एक्स की power four, x square into x की पावर फोर, इसका आप लोगों को क्या करना है, डिफरेंशिएशन करना है, ठीक है। अब भाई फाइंड क्या करना अपने को, d y by d x find out करना। अब कई स्टूडेंट्स बोलेंगे बेस सेम है पावर को ऐड कर दो, बेस सेम है ना, पावर ऐड करेंगे सिक्स, तो x की पावर सिक्स का डिफरेंशिएशन क्या होगा, x की पावर सिक्स का डिफरेंशिएशन होगा, ये वेरिएबल है, d y by d x find out करना है ना, तो वेरिएबल जनरली क्या है, x, तो इसका डिफरेंशिएशन करेंगे पावर आगे x एज इट इज, और सिक्स माइनस वन यानी कि फाइव, सिक्स एक्स की पावर फाइव, ये अपने पास क्या आएगा, आंसर आएगा। बट मैं क्या कर रहा हूँ भाई, आप लोगों को u into we apply करना सिखा रहा हूँ, तो इन दोनों फंक्शन को आप अलग अलग मान लेते हैं, ठीक है, और इसको u into we की हेल्प से क्या करते हैं, सोल्व करते हैं। तो u into we क्या बोलता है भाई, u into we generally अपने को बोलता है, फर्स्ट फंक्शन को एज इट इज लिखते हैं, फर्स्ट फंक्शन को क्या किया, एज इट इज लिखा, ठीक है। उसके बाद सेकंड का डिफरेंशिएशन करते हैं, तो इसका डिफरेंशिएशन करेंगे तो पावर आगे लेके आई, x as it is, four minus one कितना आ गया अपने पास, थ्री, बीच में साइन क्या करते हैं, प्लस का लगाते हैं, तो यही तो बोलता है जनरली। फर्स्ट फंक्शन को एज इट इज लिखते हैं, ये मेरे पास क्या हो गया फर्स्ट फंक्शन, ये मेरे पास क्या हो गया सेकंड फंक्शन। फर्स्ट फंक्शन को एज इट इज लिखते हैं, सेकंड का क्या करते हैं डिफरेंशिएशन, साइन प्लस का, फिर क्या करते हैं सेकंड वाले को एज इट इज लिखते हैं, उसके बाद जो मेरे पास फर्स्ट फंक्शन है उसका क्या करते हैं डिफरेंशिएशन, एक्स स्क्वायर का डिफरेंशिएशन करेंगे तो टू आगे, टू माइनस वन करेंगे तो ऊपर क्या बच जाएगा वन। अब इसको सोल्व करो, ये जनरली मेरे पास क्या हो जाएगा फोर एक्स स्क्वायर एक्स की पावर थ्री प्लस टू एक्स की पावर फोर एक्स की पावर वन, बेस सेम हो पावर क्या हो जाती है फोर एक्स की फाइव प्लस टू एक्स की फाइव, ठीक है, बेस सेम पावर क्या होगी ऐड, टू एक्स है यहाँ यहाँ पर टू एक्स की फाइव और फोर और टू सिक्स एक्स की फाइव। तो ये देखो यही आंसर यहाँ पर था, यही आंसर यहाँ पर था। तो जनरली इसके अंदर क्या बोला गया है आप लोगों को you into we कैसे अप्लाई करना है। उसके बाद देखो भाई एक क्वेश्चन और कर लेते हैं, इसी को आप you by we से कर लेते हैं, ठीक है, अपॉन में लिख देता हूं मैं इसको।
देखो अगर आप लोगों को बोल दिया जाए एक्स स्क्वायर अपॉन एक्स दे रखा है, ठीक है, या एक्स की पावर कुछ भी कर लो, एक्स की पावर फाइव, ठीक है, एक्स की पावर फाइव दे रखा है और इसको क्या करना है, सोल्व करना है। अब कई स्टूडेंट्स क्या बोलेंगे कि सर आप इसको ऐसे कर दो d y by d x, ठीक है, यहाँ पर x की पावर क्या है फाइव, जब मैं इसको x की पावर वन है ना ऊपर लेके जाऊंगा तो इसकी पावर क्या हो जाएगी, x की पावर माइनस वन। ये मेरे पास क्या हो जाएगा भाई, बेस सेम पावर एड, तो x की पावर फाइव माइनस वन यानी कि x की पावर फोर। और भाई नीचे वाले d के पास गए, साथ में क्या लिखा है x, तो यहाँ पर x किसका काम करेगा, वेरिएबल का। और वेरिएबल का डिफरेंशिएशन कैसे किया जाता है, पावर आगे x एज इट इज और पावर में से एक माइनस यानी कि फोर एक्स क्यूब, इसका क्या हो जाएगा डिफरेंशिएशन। तो अब मैं आप लोगों को जनरली बोल के आ रहा हूँ, आंसर यहाँ पर लिख देते हैं फोर एक्स क्यूब, ठीक है। अब आप क्या करते हैं, इसको u by we से अप्लाई करते हैं, ठीक है, जो मेरे पास ये वाला रूल है इसके साथ क्या करते हैं, इसको सोल्व करते हैं। तो करो सोल्व। तो जनरली करते क्या है भाई, लाइन लगाते हैं सबसे पहले नीचे वाले का स्क्वायर, नीचे क्या है x, जनरली x का क्या करना होता है स्क्वायर, ठीक है। नीचे वाले को एज इट इज लिखते हैं यानी कि x एज इट इज, ऊपर वाले का डिफरेंशिएशन, तो x की पावर फाइव का डिफरेंशिएशन करेंगे तो फाइव एज इट इज, यानी कि पावर जो पावर होती है उसको आगे लेके आते हैं और x की पावर फोर, ठीक है, बीच में साइन माइनस का। फिर उसके बाद क्या करते हैं, ऊपर वाला एज इट इज, नीचे वाले का क्या करते हैं डिफरेंशिएशन, और x की पावर वन का डिफरेंशिएशन करेंगे तो क्या आएगा वन। कैसे, पावर को आगे लेके आया मैं one, x as it is, power में से एक माइनस किया तो समथिंग की पावर जीरो क्या होती है, वन होती है। तो मैंने यहाँ पर क्या लिख दिया, वन लिख दिया। अब देखो यहाँ पर क्या हो जाएगा, x base same power add हो गई, फाइव माइनस एक्स की फाइव अपॉन एक्स स्क्वायर। तो जनरली यहाँ से क्या आ गया भाई, देखो five x cube minus four x की पावर फाइव, ये जनरली क्या है, वन ही तो है, ठीक है। फाइव में से वन गया तो ये बच गया फोर एक्स की फाइव अपॉन एक्स स्क्वायर। अब इसको ऊपर लेके आएंगे तो ये माइनस का टू हो जाएगा, तो फोर एक्स क्यूब, ठीक है। ये आंसर देखो, ये आंसर देखो, दोनों केसेस में जो आंसर आया है वो क्या आया है, सेम। तो मेरा जो मेन कंसेप्ट था ना, आप लोगों को u इंटू we apply करना सिखाना था और u by we apply करना सिखाना था, ठीक है। अब एक चीज के अंदर और दिक्कत आ सकती है आप लोगों को, वो मैं बता देता हूँ, उसी से रिलेटेड क्वेश्चन दूंगा आप लोगों को। अगर भाई आप लोगों को दे दिया d y by d x find out करो, किसका, एक्स माइनस ए का, ठीक है। तो सबसे पहले आप लोगों को क्या करना है, जो प्लस के अंदर प्रॉपर्टी यूज की थी वही यूज होगी। तो सबसे पहले क्या करो, dx को अंदर अंदर मल्टीप्लाई कर लो, minus d by d x into a, ठीक है। अब क्या प्रॉपर्टी लगानी है भाई, नीचे वाले d के पास गए, साथ में क्या लिखा है x, x किसका काम करेगा, कांस्टेंट का। x किसका काम करे, सॉरी गलत बोल दिया, d बाई डी एक्स लिखा है, नीचे क्या लिखा है x, x किसका काम करेगा, वेरिएबल का। तो मेरे पास यहां पर वेरिएबल क्या हो गया, एक्स, और वेरिएबल को छोड़ के जितनी भी टर्म है ए बी सी जो भी है वो किसका काम करेगी, कांस्टेंट का, ठीक है, किसका काम करेगी, कांस्टेंट का। तो देखो यहाँ पर अपने को क्या करना है, वेरिएबल का डिफरेंशिएशन यानी कि x की पावर वन का डिफरेंशिएशन क्या होगा मेरे पास, वन। उसके बाद ये देखो d बाई डी एक्स नीचे वाले d के पास गया, नीचे वेरिएबल क्या है x, but यहाँ पर क्या है a, जो कि क्या है कांस्टेंट, और कांस्टेंट का डिफरेंशिएशन क्या होता है जीरो। तो मेरे पास आंसर क्या आ गया, वन आ गया, ठीक है। कुछ इस तरह से माइनस के अंदर आप लोग कर सकते हो। उसके बाद भाई अब मैं आप लोगों को प्रैक्टिस के लिए क्वेश्चन दे रहा हूं, तो इसको थोड़ा सा ध्यान से कर लेना और करना जरूर भाई, क्योंकि डिफरेंशिएशन अगर आप लोग कर लेते हो ना तो आप लोगों के जो भी डाउट, जो भी डाउट होंगे तो एक काम करना, कमेंट बॉक्स में पूछ लेना, ठीक है। उसके अलावा अगर आप लोगों को पीडीएफ नोट्स चाहिए तो उसके लिए Telegram ग्रुप है भाई, डिस्क्रिप्शन के अंदर लिंक है, उसको ज्वाइन कर लो। उसके अलावा जो वीडियोस का शेड्यूल है ना वो आप लोगों को डेली का डेली मैं अपने Instagram आईडी के ऊपर प्रोवाइड करता हूँ, तो आप लोग क्या करें, डिस्क्रिप्शन के अंदर लिंक है, Instagram आईडी को भी फॉलो कर लो, वहाँ पर आप लोगों को डेली वीडियोज़ का शेड्यूल मिलता रहेगा। तो अब बात कर लेते हैं प्रैक्टिस के लिए क्वेश्चन की। तो जनरली भाई क्या करना, अगर आप लोगों को अच्छे से करना है, नेट से बहुत सारे क्वेश्चन मिल जाएंगे, अगर आप लोगों को प्रैक्टिस ही करनी है जस्ट इसकी प्रैक्टिस कर लेना, Successive Differentiation में कोई दिक्कत नहीं आएगी। तो मैं कुछ क्वेश्चंस लिख देता हूं आप लोगों के लिए। तो सबसे पहला जो क्वेश्चन है आप लोगों को सोल्व करना है, d by d x find out करना है, x minus a x minus b, ठीक है। तो ये जनरली आप लोगों का जो सोल्व होगा ना u इंटू we से सोल्व होगा, ठीक है, किससे सोल्व होगा, u इंटू we से सोल्व होगा। उसके बाद मैं एक क्वेश्चन और लिख देता हूं, d by d x find out करना है किसका, x minus a upon x minus b, ये a है भाई, x minus a upon x minus b, ये जो आपका सोल्व होगा ये u by we से सोल्व होगा इससे, ठीक है। D by d x find out करना है किसका, u upon we का। उसके बाद कुछ क्वेश्चंस और हैं जो आप लोगों के लिए लिख देता हूं मैं। ये आपका फर्स्ट क्वेश्चन हो गया, ये आप लोगों का सेकंड क्वेश्चन हो गया। अब बात करते हैं थर्ड क्वेश्चन की। थर्ड क्वेश्चन मैं देख लेता हूं भाई, बढ़िया सा क्वेश्चन देते हैं आप लोगों को। अगर आप लोगों को दे दिया भाई d by d x of secant x, ठीक है, d y by d x of secant x. Fourth question आप लोगों के लिए d by d x of sine x cos x, ठीक है, d y by d x of sine x cos x. Fifth question है d y by d x of tan x cot x, tan x cot x. Hint देख लो भाई, ये जनरली आप लोगों का सिंपल हो जाएगा। जब आप सीकेंट स्क्वायर का डिफरेंशिएशन करते हैं तो आंसर क्या आता है, सीकेंट एक्स टेन एक्स, ठीक है, इसका तो आंसर सिंपल ही हो गया, सीकेंट एक्स और टेन एक्स। जब आप इसको सोल्व करेंगे, इसको मानेंगे u, इसको मानेंगे v, ठीक है। जब आप इसको सोल्व करेंगे, इसको मान लेंगे u, इसको मान लेंगे v, तो u अपॉन v से फॉर्म हो जाएगा, u इंटू we form से सोल्व हो जाएगा। उसके बाद ये u बाई we form से सोल्व हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद दो चार क्वेश्चन और हैं आप लोगों के लिए लिख देते हैं।
मैं देख लेता हूँ भाई और question. Three cot x plus five cosecant x, ये आप लोगों का सिक्स्थ क्वेश्चन है। D y by d x find out करना है, three cot x plus five secant x, ठीक है, ये क्वेश्चन करना जरूर भाई। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है अपने पास d y by d x, seventh question लिख देते हैं यहाँ पर। जो सेवन्थ क्वेश्चन है d y by d x find out करना है किसका, five x square plus three x, five x square plus three x minus two, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है अपने पास d y by d x किसका, एक्स प्लस थ्री का क्यूब, ठीक है। ये आप लोगों का क्वेश्चन नंबर एट है। तो ये आप लोगों को जनरली प्रैक्टिस करके लाने हैं। एक क्वेश्चन और लिख लो, d y by d x of root x, ठीक है। ये क्वेश्चंस हैं आप लोगों को प्रैक्टिस करने हैं। और एक काम करना, इन क्वेश्चंस के अंदर किसी को भी कोई दिक्कत आती है ना, जो मैंने ये क्वेश्चन लिखे हैं बोर्ड के ऊपर, इनके अंदर किसी को कोई दिक्कत आती है ना, तो कमेंट में भाई बता देना, जो नेक्स्ट वीडियो बनाऊंगा ना उसके अंदर मैं इसको सोल्व कर दूंगा, ठीक है। Thanks for watching creative study Ak, और चैनल के ऊपर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कर लेना, ताकि जो भी मैं वीडियो लेके आऊँ उसकी नोटिफिकेशन आप लोगों को मिल जाए। उसके अलावा मैं क्या सोच रहा हूँ भाई, अगर आप लोगों का जो रिस्पॉन्स है अच्छा रहता है तो विद इन I think fifth और सिक्स्थ जैन तक आप लाइव सेशन भी लेने लग जाएंगे, ठीक है। जो आप लोगों को ये पढ़ा रहा हूँ ना, ये मैं लाइव पढ़ाया करूँगा, ठीक है। कब से, पाँच या छः जनवरी से, तब तक जो गांव में ब्रॉडबैंड है वो भी आ जाएगा, तो नेट की कोई दिक्कत नहीं रहेगी। अब थोड़ी लाइव सेशन में जो नेट की दिक्कत आएगी रेंज के कारण, तो ब्रॉडबैंड आने के बाद कोई दिक्कत नहीं आएगी। आप लोगों का रिस्पॉन्स अच्छा रहता है तो आप फाइव या सिक्स्थ जैन से जो क्लासेज हैं लाइव स्टार्ट कर देंगे। Thanks for watching creative study.